हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि antacid like pantoprazole, rabeprazole, esomeprazole और जो गैस की दवाइयाँ हैं जो एंटासिड लगातार टैबलेट के रूप में या कैप्सूल के रूप में हम जनरली मॉर्निंग में एंटी स्टोमक लेते हैं, तो आखिर उससे क्या नुकसान है और एंटासिड कैसे ग्रेजुअली हमारी इंटेस्टाइन को कमज़ोर करती है, वीक करती है और हमारा जो डाइजेशन का जो प्रॉपर प्रोसेस है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाता है और हम कुछ दिन के बाद देखते हैं कि हम एंटासिड के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं, यानी हमें आदत पड़ जाती है। जब तक हम वो कैप्सूल या टैबलेट सुबह खाली पेट में लेते हैं तो हमें फ़ायदा होता है और जो एसिड का जो रिफ्लेक्ट है या फिर जो डिस्पेप्सिया है, इंडाइजेशन है या फिर कहें कि चेस्ट बर्न या हार्ट बर्न की जो प्रॉब्लम है वो कुछ हद तक ठीक हो जाती है, सप्रेस हो जाती है, सिम्टम्स जो आपके होते हैं उसमें आपको रिलीफ मिल जाता है। बट एंटासिड कोई पेट की किसी समस्या का कोई इलाज नहीं है, ये केवल एक सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है जो कुछ समय तक लिया जा सकता है with the consultation of the physician और the specialist. लेकिन एंटासिड का लगातार लंबे समय तक इस्तेमाल आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। उससे न केवल आपका एसिड सप्रेस होता है बल्कि जो आपके और गैस्ट्रिक सिक्रीशन है उस पर भी फ़र्क पड़ता है और जो आपके गैस्ट्रिक कंटेंट हैं उनकी जो एफिकेसी है वो ग्रेजुअली कम हो जाती है और आप फिर बाद में देखते हैं कि आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम और पेट से संबंधित प्रॉब्लम बल्कि बढ़ जाती हैं और एंटासिड से एक टाइम के बाद कोई इफ़ेक्ट आपके बॉडी पर नहीं आता है। तो आज हम वन बाय वन इसको क्लियर करेंगे। <clears throat> कोई भी एंटासिड थ्री से सिक्स मंथ तक मैक्सिमम लिया जा सकता है with the consultation of the physician, या फिर आप कोई दूसरी थेरेपी लेते हैं तो कई बार देखा जाता है कि पेन किलर के साथ या स्टीरॉयड के साथ एंटासिड या प्रोबायोटिक डॉक्टर लिखते हैं तो उसका ड्यूरेशन फिर डॉक्टर के द्वारा डिसाइड होगा, वो थ्री मंथ्स हो सकता है, सिक्स मंथ हो सकता है। और कई बार ट्यूबरक्लोसिस का जो इलाज है उसके साथ भी एंटासिड या प्रोबायोटिक दिए जाते हैं तो फिर वो सिक्स टू नाइन मंथ तक भी हो सकता है। लेकिन अब एंटासिड लेना सॉल्यूशन है क्या? आंसर इज़ कम्प्लीटली नो। यदि आपको पेट से डाइजेशन से संबंधित या फिर आपको constipation है या फिर आपको खाना अच्छे से नहीं पचता है, आपको प्रॉपरली बाउल रेगुलेट नहीं होता है और आपकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी प्रभावित हो रही है, तो आपको लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन करना होगा। लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन में आप खाने को अच्छे से चू करके खाइए, तीन से चार लीटर पानी पीजिए, अपने खाने में प्रोबायोटिक्स शामिल करिए और फाइबर इंटेक रखिए और आप अपनी डाइट में एप्पल या अमरूद शामिल करिए और थर्टी से फोर्टी मिनट डेली वॉक करिए। ये एक तरीका है। दूसरा, फिर आप हल्के हल्के मील लें, यानी हर तीन या चार घंटे पे आप सॉफ्ट डाइट लें।
ये एक बेटर ऑप्शन होगा। यदि किसी पर्टिकुलर फूड से आपको प्रॉब्लम है, लाइक मटन या लाइक मिल्क प्रोडक्ट या फिर चिकन या नट्स, तो वो आप कम्प्लीटली अवॉइड करें। कुछ लोगों को एग से भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो एग कम्प्लीटली अवॉइड करें। अब ये बात आती है कि जो एंटासिड है आखिर वो करते क्या हैं। एंटासिड आपकी जीआई मोटिलिटी को बढ़ाते हैं, प्लस आपका जो एसिड का जो सिक्रीशन है उसको भी प्रो कंट्रोल करते हैं, यानी ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर हम इन्हें कहते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जो आपका एसिड का जो सिक्रीशन है उसको वो सप्रेस करते हैं काफ़ी हद तक। एसिड का सिक्रीशन एक हद तक सप्रेस करना ठीक है, बट कंटिन्यूसली यदि आप एसिड के सिक्रीशन को सप्रेस करेंगे तो उससे डाइजेशन संबंधित दूसरी प्रॉब्लम्स होंगी, क्योंकि एसिड का सिक्रीशन एक ऑप्टिमम अमाउंट में एसिड का सिक्रीशन हमारे गट के अंदर हेल्दी है, वो बहुत ज़रूरी है, वो डाइजेशन में मदद करता है, वो बॉडी को एसिडिक इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराता है, प्लस वो डिटॉक्सिफिकेशन क्लीनिंग करता है। तो एसिड का अपना एक इम्पॉर्टेंट रोल है। यदि किसी को एसिड फॉर्मेशन ज़्यादा है तो एंटासिड यानी प्रोटॉन पंप इनहिबिटर लिए जा सकते हैं, but with the advice of the doctors. Quality of sleep आप इम्प्रूव करिए, स्ट्रेस को मिनिमाइज़ करिए, तो फिर आपका जो एसिड का सिक्रीशन है वो नॉर्मलाइज हो जाएगा। इसके बाद सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आप ऑलरेडी एंटासिड पर हैं और एंटासिड को आप छोड़ना चाहते हैं या बंद करना चाहते हैं तो फिर उसका क्या तरीका होगा। उसका सीधा सा तरीका यह है कि आप एंटासिड की जगह एलोवेरा जूस ले सकते हैं, टेन से fifteen M L morning empty stomach और इवनिंग में आप खाना खाने से पहले, यानी बिफोर फूड आप fifteen M L aloe vera liquid या जूस आप ले सकते हैं in place of the antacid. और दूसरे कुछ लिक्विड्स हैं जो आपको मदद कर सकते हैं एंटासिड को रिमूव करने में, जैसे कि जीरे का पानी है, नारियल का पानी है, आपका कर्ड है, फिर आपके दूसरे प्रोबायोटिक हैं, एप्पल है, पोहा है, खिचड़ी है, दलिया है। ये सब आप यदि आप अपने खाने में इंक्लूड करते हैं और थ्री टू फोर लीटर आप पानी पीते हैं तो फिर आप अपने एंटासिड को रिमूव कर सकते हैं और एक से दो हफ्ते के बाद आपकी बॉडी नॉर्मलाइज रिएक्ट करना शुरू करेगी। जब आप एंटासिड स्टॉप करेंगे तो आपको एक से दो हफ्ते तक constipation आ सकता है, एसिड से बर्निंग सेंसेशन हो सकती है और डाइजेशन में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, यानी भूख भी कम हो सकती है। तो ये एक विड्रॉल है एंटासिड को बंद करने के बाद, लेकिन एंटासिड को बंद किया जा सकता है और एंटासिड के बगैर भी आप अपनी लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करके और कुछ नेचुरल एंटासिड ऐड करके आप अपनी लाइफ की क्वालिटी को सस्टेन कर सकते हैं और इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।
इसके बाद आता है कि आप अपनी जीआई मोटिलिटी को रेगुलेट करें। जीआई मोटिलिटी का मतलब है कि आपको जो भूख प्यास लगती है, जो आपको डाइजेशन होता है और उसके बाद जो एक्सक्रीशन यानी वेस्टेज बाहर निकलता है, उसका एक स्पीड है, एक रेट है, तो आप उसको फिक्स करें, उसको नॉर्मलाइज करें। उसको फिक्स करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें और पेट की एक्सरसाइज करें और वॉकिंग करें। यदि किसी को और भी ज़्यादा दिक्कत होती है तो वो अपने लोअर एब्डोमेन रीजन पे यानी पेट वाले रीजन पे किसी भी ऑयल को हल्का सा गर्म करके वो मसाज कर सकते हैं, गर्म पानी से सिकाई कर सकते हैं। और पेट की जो पंपिंग एक्सरसाइज है यानी जिसे हम नौली क्रिया कहते हैं या जिसे हम भस्त्रिका कहते हैं, वो कर सकते हैं, जिससे कि आप पेट को अंदर खींचिए पूरा और बाहर छोड़िए, मतलब पेट को पंपिंग करनी है आपको। और साइकिलिंग कर सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं और स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। और पैर की स्ट्रेचिंग करेंगे तो आपकी जो लोअर एब्डोमेन मसल्स हैं वो भी रेगुलेट हो जाएंगी। लेकिन एंटासिड को लंबे समय तक इस्तेमाल हानिकारक है, वो आपके गट को डैमेज करेगा, वो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्पेयर करेगा। तो थ्री टू सिक्स मंथ से ज़्यादा एंटासिड विदाउट डॉक्टर्स CONSULTATION ना लें। यदि कुछ कंडीशंस हैं जिसमें कि एंटासिड को हम कुछ लंबे समय तक देते हैं, लेकिन उन कंडीशंस में कितना डोज दिया जाए और कौन सा सॉल्ट दिया जाए, ये फैसला डॉक्टर्स स्पेशलिस्ट करें तो ज़्यादा बेटर है। बट आप जनरली आप डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स के लिए एंटासिड लेते हैं और मोर देन सिक्स मंथ हो गया है आपको, तो फिर आप अपना एंटासिड बंद करने की कोशिश करें। इस वीडियो में बताए जो नेचुरल मेथड्स हैं आप उनको फॉलो करें। Thank you very much and take care yourself.